जय गुरुदेव। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक पंचांग प्रस्तुत करते हैं। महर्षि संवत्सर 105 चल रहा है। विक्रम संवत दो हज़ार उन्यासी के अंतर्गत दक्षिण आयन है। हेमंत ऋतु है। मार्गशीर्ष मास शुक्ल पक्ष की आज त्रयोदशी तिथि छः बजकर इक्यावन मिनट प्रातः पर्यंत रहेगी। तत्पश्चात चतुर्दशी तिथि का प्रारंभ होगा। आज दिन मंगलवार है। भरणी नक्षत्र है। नौ बजकर अठारह मिनट दिन तक रहेगा। तत्पश्चात कृतिका नक्षत्र का प्रारंभ होगा। शिव योग है आज तीन बजकर इकतालीस मिनट रात्रि पर्यंत रहेगा। तत्पश्चात सिद्ध नाम का योग प्रारंभ होगा। तैतिल करण है छः बजकर इक्यावन मिनट प्रातः तक रहेगा। तत्पश्चात गर करण शुरू होगा। आज सूर्योदय का समय छः बजकर पैंतालीस मिनट प्रातः है। सूर्यास्त का समय पाँच बजकर पंद्रह मिनट सायं है। राहु काल आज दिन में तीन बजे से प्रारंभ होगा और चार बजकर तीस मिनट दोपहर तक रहेगा। द्वादश राशियों का फल। सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि में राहु के साथ चंद्रमा है, जो कि मेष राशि वाले व्यक्तियों के लिए अनुकूल नहीं है। इस समय आपको मानसिक चिंता, स्वास्थ्य की प्रतिकूलता रहेगी। स्वास्थ्य के प्रति विशेष ध्यान दें, दैनिक दिनचर्या का पालन करें, नहीं तो आपको शरीर में थकान, मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ेगा और व्यर्थ के विवादों से आपको दूर रहना चाहिए। पारिवारिक कलह उत्पन्न हो सकता है। परिवार में सामंजस्य रखें, अपने मित्र बंधुओं का सहयोग करें, उत्तम होगा। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले व्यक्तियों के लिए दिन अच्छा होगा। स्वास्थ्य अनुकूल होगा, मन में प्रसन्नता होगी और सुंदर रमणीक स्थानों की यात्रा आदि भी होगी। भौतिक सुख सुविधा के प्रति विशेष रुझान रहेगा। इस समय देवी आराधना आपके लिए सबसे उत्तम होगी। देवी कवच का पाठ इत्यादि करते हैं तो उत्तम है। श्री सूक्त का पाठ भी कर सकते हैं। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा। जहां कार्य क्षेत्र की प्रगति के लिए उतार चढ़ाव रहेगा, वहीं आपको पारिवारिक कुछ विवाद की स्थितियां भी उत्पन्न होंगी। परिवार में ध्यान देने की आवश्यकता है। अपने मित्र बंधुओं के साथ सामंजस्य बना करके रखें। आप जो कार्य कर रहे हैं उसको मन लगाकर करें। कुछ मन में उतार चढ़ाव की स्थिति अवश्य रहेगी, लेकिन आपको धन का आगमन, कुछ रुका हुआ जो धन है या ऋण रूप में लेना चाहते हैं तो वह प्राप्त होगा। कर्क राशि। कर्क राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य की अनुकूलता, मन की प्रसन्नता, आत्मबल, साहस, पराक्रम, धैर्य की वृद्धि, लेकिन कार्य क्षेत्र में धीमापन अवश्य रहेगा।
और साझेदारी के कार्य से आपको बचना चाहिए। जो कार्य करें स्वतंत्र रूप से करते हैं तो उत्तम होगा। सिंह राशि, सिंह राशि का स्वामी सूर्य इस समय brischik राशि में विराजमान है। सिंह राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन उत्तम होगा। संतान के प्रति कुछ चिंताएं अवश्य रहेंगी। इस समय मौसम के अनुकूल दिनचर्या का पालन करने की आवश्यकता है और इस समय माता-पिता, मित्र बंधुओं के सहयोग, उनका सहयोग लें और उनका सहयोग आप करें भी तो सबसे उत्तम होगा। kannya राशि, kannya राशि का स्वामी है वो बुध है और बुध इस समय dhonu राशि में है, शुक्र के साथ में है। kannya राशि वाले व्यक्तियों के लिए जो शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। प्रबंधन, प्रशासनिक कार्य की प्रगति के लिए सबसे उत्तम रहने वाला है। मन की प्रसन्नता, कार्य क्षेत्र के विकास, व्यापार, उद्योग, व्यवसाय में आज जो कार्य कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो व्यक्ति परिश्रम कर रहे हैं वह भी अपने स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा अवश्य ध्यान दें। बाकी समय आपके लिए अच्छा है, आर्थिक लाभ बना रहेगा। तुला राशि, तुला राशि वाले व्यक्तियों के लिए भी आज का दिन उत्तम रहने वाला है। तृतीय स्थान में शनि तुला राशि का स्वामी साहस पराक्रम की वृद्धि कराएगा। इस समय शरीर में कुछ थकान अवश्य रहेगी, लेकिन अपने स्वजनों के सहयोग से आपके पूर्ण होंगे कार्य और मन में प्रसन्नता होगी, नवीन योजनाएं बनेंगी। भौतिक सुख सुविधा के प्रति कुछ लेन देन में धन का व्यय होगा। brischik राशि, brischik राशि वाले व्यक्तियों के लिए बहुत अच्छा दिन है। स्वास्थ्य की अनुकूलता होगी, परिवारजनों का सहयोग मिलेगा, आत्मबल की वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी कर रहे हैं मनोनुकूल स्थानांतरण प्राप्त होंगे या प्रमोशन इत्यादि के शुभ समाचार आपको प्राप्त होंगे। dhonu राशि, dhonu राशि का स्वामी बृहस्पति है जो कि meen राशि में विराजमान है। dhonu राशि में शुक्र बुध स्थित हैं। dhonu राशि वाले व्यक्तियों के लिए बहुत अच्छा दिन रहेगा। जो शिक्षा से जुड़े हैं उनके शिक्षा की वृद्धि के लिए, ज्ञान वृद्धि के लिए समय बहुत अच्छा है। बुध और शुक्र dhonu राशि में ही स्थित होने के कारण आपके लिए भौतिक सुविधा के क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा रहेगा। यात्रा आदि के लिए मंगलकारी होगा। इस समय जो भी आप कार्य करेंगे, जो भी योजना बनाएंगे, उसमें आपको सफलता मिलेगी। शत्रुओं पर विजय मिलेगी। कोर्ट कचहरी के मामले में आपको सफलता प्राप्त होगी। makar राशि, makar राशि का स्वामी शनि makar राशि में ही विराजमान है। makar राशि वाले व्यक्तियों के लिए दिन मंगलमय होगा। स्वास्थ्य की अनुकूलता होगी, मन प्रसन्नता होगा। कार्य क्षेत्र में थोड़ा धीमापन अवश्य रहेगा, लेकिन जीवन साथी का सहयोग भी आपको बराबर प्राप्त होगा। इस समय जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। kumbha राशि, kumbha राशि वाले व्यक्तियों के लिए दिन आज का मिला जुला रहेगा। आर्थिक लाभ होगा, लेकिन खर्च की अधिकता भी आपकी बनी रहेगी।
अपने माता-पिता के स्वास्थ्य के प्रति ध्यान देने की आवश्यकता है। जो मित्र आपके साथ कार्य कर रहे हैं उनके प्रति भी अपना ध्यान रखें। स्वास्थ्य अनुकूल होगा। परिवार मित्रों के सहयोग से कुछ नवीन कार्य प्रारंभ करने का प्रयास करेंगे, उसमें आपको सफलता भी प्राप्त होगी। यात्रा आदि से आपको बचना चाहिए। यात्रा आदि में धन का व्यय, मानसिक परेशानी हो सकती है। meen राशि, meen राशि का स्वामी बृहस्पति meen राशि में ही विराजमान है। meen राशि वाले व्यक्तियों के लिए भी आज का दिन उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य की अनुकूलता, कार्य क्षेत्र में प्रगति, मन में प्रसन्नता रहेगी। ये रहा द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव।